दोस्तो आग पर हमें सतर की दिये जाते रहे हैं कि इसका विश्कार नहीं बलकि इसकी खोज हुई थी निश्चित रूप से प्रारंबिक मौनिश्यों ने आग की घटनाओं को देखा लेकिन ये पता लगाना बहुत जरूरी था कि आग पर कैसे काबू पाया जाए और किस तरह से इसका उप्योग किया जाए आग पर पहला परियोग दो लाग साल पहरे हुआ था लेकिन आगडे बताते हैं कि इसका सही उप्योग एक लाग पचीज़ जार साल पहले शे होना सुरू हुआ आग की वज़े से आगे के अविशकार जैसे गर्मी लेना, सुरक्षा और खाना पकाने में हमें मदद मिली खाना पकाने की छमता ने सब कुछ बदल दिया इससे मिलने वाले पोशक तत्वों से दिमाग का विस्तार होने में मदद मिली मैसोपोटामिया के लोगों ने 3500 इसापूर्व के आसपास पईये का विशकार किया था जिसका उपयोग मिट्टी के बरतनों के निर्मान में किया जाता था उसके लगबग 300 साल बाद पईयों को रध पर रखा गया और उसके बाद तो सब बाकी थ्यास है ही दोस्तों नेल यानि कीली दिखने में बहुत ही सरल है लेकिन इसे आज तक के सबसे ज़्यादा उपयोग या विशकारों में से एक गिना जाता है आंकडों की मानत है इसका उपयोग प्राचीन मिस्र में लगबग 3400 इसापूरु से शुरू हुआ था और बाद में युनानियों ने 200-100 इसापूरु से इसक्र्यू का उपयोग करना शुरू किया था आप्टिकल लेंसिस का प्राचीन इत्यास रहा है प्राचीन मिस्र और मैसोपोटामिया में इसका विशकार हुआ था चश्मों से दुर्बीन और सुफ समधर्षी तक ऑप्टिकल लेंस ने हमारे देखने की संभावनाओं का विस्तार किया है कमपास का विशकार 300-200 इसापूरु चीन में हुआ था ये एक नैविगेशनल डिवाइस है जो की दिसार बताने के काम में आता है पेपर का विशकार चीन में लगबग सो इसापूर किया गया था गन पाउडर एक राषानिक इस फोटा के और नोवी सताबदी में चीन में इसका विशकार किया गया था इसके बाद लड़ने का तरीका ही बदल गया था वैसे तो बिजली का उपयोग एक ऐसी प्रकिरिया है जिसने कई दिमागों ने हजारों वर्सों से इसमें योगदान दिया है लेकिन 1880 सदी के वेगयनिक बेंजमिन फ्रेंकलीन को इसके अविश्कार कैसरे दिया जाता है बाद में इसके विस्तार को आगे बढ़ाते हुए 1889 में थॉम्स एलवा एडिसन ने बल्व का अविश्कार किया था बल्व का अविश्कार निश्यत रूप से बिजली का उपयोग करने की शमता का एक बहुत बड़ा विस्तार है इसके बाद मनुष्य के जीने का तरीका ही बदल गया इस्टीम इंजन 1762 और 1775 के बीस जेम्स वाट द्वारा इसका विश्कार किया था बाप इंजन से संचलित गाडियां जहाजो कार खानों ने एक नई रूप में उद्धोवे की करांति को जनन दिया 1869 में एंटिनी लेनियोर ने इंटरनल कमशन इंजन को निर्मित किया और बाद में निकोलस ओटो ने 1876 में इसमें सुधार किया यह इंजन रासानी कूर्जा को यांतरी कूर्जा में बदलता है और भाप इंजन को पीछे जोड़ देता है आधुने कारों और विमानों में इस कॉपियों किया जाता है अलेक्जेंडर ग्राहम बेल को 1876 में एक बिजली के टेलिफोन के लिए पहला पेटेंट मिला यह इस तरह की तक्नीक पर काम करने वाले एकमात व्रेक्ति नहीं थे लेकिन निश्चित रूप से इस उपकरने संबाद करने की हमारी छमता में करा अभ्यास रोगों के उन्मोलन और मानव जीवनकाल को फैलाने के लिए जिम्मेदार है पहले टीका चेचक के लिए 1796 में एडवर्ड जेनर दुवारा विक्षित किया गया था रेबीज वैक्सीन फ्रांसीसी केमिस्ट और जीव विग्यानी लूइस पास्टर दुवारा 1885 में विक्षित किया गया था 1885 में पहली मोटरकार जर्मन वैग्यानिक कॉल बेंज ने बनाई इसमें एक सिलेंडर और तीन होर्स पावर का न्यंद था कार के आने से हमारा यांत्रा करने का तरीका पूरी तरह से बदल गया साथी साथ हमारे सहरों के डिजाइन भी बदल ग की गई यह दवास संक्रामक वैक्टीरिया विमारियों को ठीक करने की अपनी अद्बुच छमता से बहुत पॉपलर हुई तता इसके बास से ही एंटिबाइटिक्स का युग शुरू हुआ शुरुवाती रोकेट का विश्कार प्राचीन चीनी को दिया जाता है आधुनिक रोकेट सेने चमताओ को बदलने और मानो द्वारा अंत्रिक्ष में और अधिक संभावनाई तलाजने में मददकार साबित हुआ नुकलर फिशन परमानु विखंडन की विशिष्ट खोज को समानते जर्मन ओटो हॉन और फ्रिट्स इस्टाउसमान को दिया जाता है जिनोंने ऑस्टेलियन लिसे मींटर और ओटो फ्रिंच के साथ काम किया सेमी कंड़क्टर का डेमोंस्टेशन सबसे पहले बेल लेब्स के वॉल्टर ब्रेटन, विलियन सौकली और जॉन बर्दिर्न दौरा 1947 में किया गया सेमी कंड़क्टर, आधुनिक, इलक्टोनिक्स डिवाइस और डिजिटल यूग का आधार है ये परमुकता सिलिकॉन से बनाय जाता है सिलिकॉन के नाम से ही सिलिकॉन वैली का नाम पड़ा जो आज की परमुक कंप्यूटिंग कंपनियों का एक गड़ है 1970 के दसक में पर्सनल कंप्यूटर पहली बार विक्सित किया गया 1974 में माइक्रो इंस्टुमेंटेशन एंड टेलिमेटरी सिस्टम्स ने मेल ओर्डर कंप्यूटर किट का प्रतसन किया जिसे उन्होंने एल्टेर का नाम दिया विक्तिगत कंप्यूटरों ने मानो चमताओ का बहुत विस्तार किया इंटरनेट तो दोस्तो एक तरह से बोनस के रूप में हमें मिला है कंप्यूटर को एक दूसरे से जोडने की जरूरत से इसका विकास हुआ सबसे पहले यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट ने आर्पानेट का डवलप किया बाद में 1990 में टिम बर्नली रे डबलु डबलु को किरियेट किया कि सबसे जोड़ को लेगे चार्टमेंट खिम आर्टमेंट आर्टमेंट